तो आज इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप Adobe Photoshop को फ्री में अपने PC, LAPTOP और मैक में डाउनलोड कर सकते हो। तो आ जाओ वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब सबसे पहले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिलेगा, उसको जाकर ओपन कर लो। फिर आपके सामने ये पेज ओपन होगा, यहाँ सबसे पहले कंट्री सिलेक्ट करो, उसके बाद स्टार्ट फ्री ट्रायल या सेव नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करो। उसके बाद यहाँ आपको प्लान्स दिए गए हैं, तो इंडिविजुअल प्लान्स में Creative Cloud प्रो को चूज कर लो, जिसमें आपको 14 डेज का फ्री ट्रायल मिलेगा, साथ में 30 डेज का फ्री ट्रायल मिलेगा एडोबी स्टॉक का, तो इसको भी ले लेना। उसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करो। अब यहाँ पर अपनी ईमेल आईडी एंटर करो और कंटिन्यू पर क्लिक करो। उसके बाद यहाँ आपसे आपके डेबिट और क्रेडिट कार्ड की इंफॉर्मेशन मांगी जा रही है, तो उसको फिल कर दो। और घबराने की बात नहीं है, क्योंकि फ्री ट्रायल पूरा होने तक आपसे कोई पेमेंट चार्ज नहीं की जाएगी। सो अब ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ स्टार्ट फ्री ट्रायल वाले ऑप्शन पर क्लिक करो, जिसके बाद अगर ओटीपी वगैरह मांगता है तो वो एंटर करके प्रोसीड कर देना। फिर आपके सामने ये पेज आएगा, मेक श्योर अपना पासवर्ड यहाँ से क्रिएट कर लेना। अब आपको फिर से इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, जहां आपको सेकंड लिंक मिलेगा, उसको ओपन करो और यहां से Creative Cloud download कर लो। डाउनलोड हो जाने के बाद इसे इंस्टॉल कर लेना और साइन इन कर लेना उसी ईमेल आईडी से जिसका थोड़ी देर पहले इस्तेमाल किया था। और साइन इन करने के बाद आपके सामने Creative Cloud ओपन होगा, यहाँ ऐप सेक्शंस में आ जाओ और यहाँ से आप photoshop को इंस्टॉल कर सकते हो। तो चलो यही था कुछ आज का वीडियो, मिलेंगे किसी और अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए बाय।